रूस ने ईरान इसराइल पर ईरान के बड़े मिसाइल हमले के बाद मध्य पूर्व में अमेरिका के दृष्टिकोण की निंदा की है और इसे अमेरिका की पूर्ण विफलता करार दिया है। रूस के विदेश मंत्रालय के प्रवक्ता मारिया जखारोवा ने संकट को हल करने में व्हाइट हाउस की असमर्थता की और इशारा करते हुए टेलीग्राम पर यह भावना व्यक्त की है। मीडिया रिपोर्ट्स की माने जखारोवा ने टेलीग्राम पर एक पोस्ट में कहा है कि मध्य पूर्व में बाइडन प्रशासन पूरी तरह विफल रहा। एक खूनी संघर्ष जो केवल गति पकड़ रहा है, व्हाइट हाउस के समक्ष से बाहर है। बयान में संकटों को हल करने में उसकी पूरी असहायता को दर्शाते हैं। ईरान ने इसराइल पर लगभग 200 बैलिस्टिक मिसाइलें लॉन्च की हैं। इसराइल रक्षा बल यानी कि आईडीएफ के मुताबिक उनके देश की सीमा के भीतर ड्रोन हमले किए गए। वहीं ईरान को समाचार एजेंसी I RNA ने दावा किया है कि बैलिस्टिक मिसाइलों ने से इजरायली ठिकानों को निशाना बनाया गया। इस बीच अमेरिका और ब्रिटेन ने इसराइल का समर्थन करने का ऐलान किया है। आईडीएफ के मुताबिक इजरायली सीमा की रक्षा के लिए सेना मुस्तैद है। हाल ही में इसराइल ने सीरिया में ईरान के वाणिज्य दूतावास के हिस्से को निशाना बनाया था। इसके बाद ईरान की ओर से जवाबी कार्रवाई माना जा रहा है। इस संकट के बाद अमेरिका प्रशासन की रणनीति पर भी सवाल उठाए जा रहे हैं। आलोचकों का कहना है कि बाइडन प्रशासन की रणनीति शुरू से ही गलत थी, जिसमें ईरान को रोकने पर बहुत अधिक ध्यान केंद्रित किया गया, जबकि इसराइल को तनाव बढ़ाने की अनुमति दी गई। इस दृष्टिकोण से प्रतिशोध के एक खतरनाक चक्र को जन्म दिया है और उस क्षेत्र को युद्ध के कगार पर ला दिया गया है। वहीं इस मामले पर कई देशों के नेताओं ने भी प्रतिक्रिया दी है। ऑस्ट्रेलिया के पीएम एंटनी अल्बानीज ने ट्वीट किया है, ऑस्ट्रेलिया इसराइल पर ईरान के मिसाइल हमले की निंदा करता है। उन्होंने कहा है कि हम स्थिति पर बारीकी से नजर रख रहे हैं और इसराइल में ऑस्ट्रेलियाई लोगों को स्थानीय अधिकारियों की सलाह का पालन करने के लिए प्रोत्साहित करते हैं। वहीं अमेरिकी उपराष्ट्रपति कमला हैरिस ने कहा है कि आज ईरान ने लापरवाही से हमला करते हुए इसराइल पर लगभग 200 बैलिस्टिक मिसाइलें दागी हैं। मैं इस हमले की स्पष्ट रूप से निंदा करती हूं। ईरान के मध्य पूर्व में एक अस्थिर करने वाली खतरनाक ताकत है और इसराइल पर आज का हमला इस तथ्य की ओर अधिक प्रदर्शित करता है। इससे पहले आज मैं राष्ट्रपति बाइडेन और हमारी राष्ट्रीय सुरक्षा टीम के साथ सिचुएशन रूम में थी, क्योंकि हमने वास्तविक समय में हमले की निगरानी की और सुरक्षित किया। इसके साथ ही सुनिश्चित भी किया कि क्षेत्र में अमेरिकी कर्मियों की सुरक्षा सर्वोपरि है। मैं अमेरिकी सेना को इसराइल को निशाना बनाने वाली ईरानी मिसाइलों को मार गिराने के राष्ट्रपति बाइडेन के आदेश का पूरी तरह से समर्थन करती हूं। जैसा कि हमने अप्रैल में किया था कि शुरुआती संकेत ये थे कि हमारी मदद से इसराइल इस हमले को नाकाम करने में कामयाब रहा। हमारी संयुक्त सुरक्षा प्रभावी रही और इस ऑपरेशन और सफल सहयोग ने कई निर्दोष लोगों की जान बचाई है। इसके साथ ही उन्होंने कहा कि मैं हमेशा यह सुनिश्चित करूंगी कि इसराइल के पास ईरान और ईरान समर्थित आतंकवादी मिलिशिया के खिलाफ अपनी रक्षा करने की क्षमता हो।
अगर आप ये वीडियो YouTube पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन दबाएं और Facebook पर देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक करें। आठ मिलियन प्लस सब्सक्राइबर आपके इस भरोसे के लिए बहुत धन्यवाद।